देखिया मैं यह लास्ट फ्लॉवर लगा रही हूं लास्ट फ्लॉवर है यह तो इस तरह से लगाना है इसे वन चेन अब इस तरह से इसमें जोर देना है फ्लॉवर है टॉवर लगाना है इसी तरह से इस फ्लॉवर को भी जोड़ना है जैसे मैंने बाट की फ्लॉवर जोड़े हैं इस तरह से आएंगे यह जोड़ने के बाद तिरी डवल क्रोशिया फिर इसमें सिंगल क्रोशिय लेते हो अटेच करना है और फिर से इसमें सिक्स डवल क्रोशिय डालना है अटेच करते हुए इसको इसमें यहां पर डालकर इस तरह से अटेच करते हैं इसमें यहां पर डालना है सिक्स डवल क्रोशिया टू थरी इसमें फिर से थिरी डवल क्रोशिया यह हो जाएंगे टोटल सिक्स डवल क्रोशिया यहां पर डालना है त्री डवल क्रोशिया थिर पींचे फिर इस तरह से यहां पर इसको जौइन कर देना है इस तरह से एक इसको जोईन कर दिया है। सिलीप स्टिच लेते हुए आगे कुप इस तरह से बढ़ाना है। इसको अब कट कर देते हैं। देखे इस तरह से मैंने ये सारे फ्लावर जोड़ दिये हैं। देखे इसमें फ्रेंट और बैक में लगे हैं। 64 फ्लावर दोनों में 32 फ्लावर इसमें लगे हैं फ्रंट में और 32 फ्लावर बैक में लगे हैं। टोटल हो गए हैं ये 64 फ्लावर इस तरह से आया है ये बन कर। देखे अब मैं यहां से साइट से बुनूंगी। तो साइट से बुनना है इसका बॉर्डर बनाना है तो इस तरह से बुनना है इसको। देखे यहां से बुनना है त्री की चेन और डबल क्रोशिया तो की चेन और फिर से थी डबल क्रोशिया टोटल हो जाएंगे ये शिक्स डबल क्रोशिया देखे ये मैंने इसको। डबल क्रोशिया डालते हैं बन की चेन त्री त्री डबल क्रोशिया डालते हुए रोपों कम्प्लीट करना है बीच में पढ़ेंगे शिक्स डबल क्रोशिया और बागी चे के पढ़ेंगे ये थिरी त्री डबल क्रोशिया बन चेन और थिरी डबल क्रोशिया बन चेन और देखे इस तरह से पंचे थ्री डबल क्रोशी टू और ये थ्री इस तरह से थ्री थ्री डबल क्रोशिया डाल लें देखे अब मैंने ये फर्स्ट रोवी नीचे से कमपलीट करती है अब मैं इसको सिलिप स्टिच लेते हुए जॉइन कर देखे मैंने इसको जॉइन कर दिया है इसी तरह से सिलिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाना है थ्री की चेन टू डबल क्रोशिया टू की चेन इसके इस तरह से ये रोव आ गई है बनकर फर्स्ट रोव देखे ये फर्स्ट रोव बनकर आ गई है देखे फरंट से और बैक से इस तरह से आ गई है अब ही और बनाना है नीचे को तो मैं इसी तरह से बनाओंमी 3 2 क्रोशिया, 1 चेन, 3 डबल क्रोशिया और यहां पर टालना है से इस डबल क्रोशिया फर्रंट में भी और बैक में भी इसी तरह से बनाना है देखे देखिए अब मैं इसको जॉइन कर देती हूँ सिली पिस्टिच लेते हुए इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है देखिए इस तरह से नीचे से बोडर आया है देखिए अब देखिए इसमें मैं नीचे से पॉम-पॉम लगाऊंगी तो पॉम-पॉम मैं बात को लगाऊंगी पहले में इसकी कले से हुड़ी बना देती हूँ यहां से हुड़ी बनाना है तो अब देखिए मैं बनाती हूँ देखिए इसमें मैंने इस फोरो बनाई है बन टू थ्री फोर फोरो मैंने बनाई है इसमें बात को फ्लॉवर के बाद बोडर में यहां से स्टार्ट करना है हुड़ी के लिए थ्री की चेन, टू डबल ग्रोशिय, देखें, फिर बन चेन, थ्री डबल ग्रोशिय, इसी तरह से थ्री डबल ग्रोशिय डालते हुए, बनाना है, वन चेन और थ्री डबल ग्रोशिय, के चेने बनाना है, बनाना है, बनाना लिसिय, ग्रोशिय, प्रोशिय, अज़ और दो जो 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 चाहिं है इसी तरह से बुंते हुए रोखों कम्प्लीट करना है यहां तक कम्प्लीट करना है इस तरह से बनकर आ गई है फर्स्ट रोख हुड़ी अब उपर को इसी तरह से बनाना है थिरी डबल क्रोशिया डालते हुए यहां पर मैंने फॉर की चेन बनाई है और थिरी डबल क्रोशिया देखिए थिरी डबल क्रोशिया फॉर की चेन थिरी डबल क्रोशिया पर пят कि चेन देखिए झसे तरह सदो क्रीड डबल क्रोशिया बनाई हुए भा को आई है इस तरह से बनाना क्रोशा आटए इस तरह से यहां तक बुना है तरह से यहां पर दालना है डबल क्रोशिया फिर बंचेन और यहां पर डालना है डबल क्रोशिया इस तरह से देखिए अब मैंने यहुडी कंप्लीट कर दी है पुडी मैंने कंप्लीट कर दी है अब आपको नहीं पर देखिए इस तरह से यह उड़ी आ गए है बनकर कर देखिए देखिए यहां से मैं इसको सिल देती हूँ क्रोशिया से बंद कर देती हूँ उपर से तो बंद करना है तो पहले इसकी आपको मैं लेंट बता देती हूँ कि मैंने इसकी लेंट कितनी रखी है हुडी की इसकी लेंट रखी है मैंने 28 cm 28 cm है और यह 11 इंच है इतनी मैंने इसकी लेंट रखी है देखे हम मैं हुडी को यहां से सिल देती हूँ किरोशिया से सिलना है तो इस तरह से सिलना है हुअ हुआ है वहुआ है झाल झाले तर्ष एसे को सुलना justamente अञह आया लाख नर को ऊदोतं लाख lunch कर दो, जजब खबूर प्रफपिश, राज़ के टंगर प्रफब्सकोफिटित की ऊ रामानल के जपरी रे लागते के जबूदे है और जबूर साट प्रफश्ट कर दो, उनलागा। दोनों तरफ से चेन को लेना है इस तरह से सिंगल क्रोश्या लेकर बुलना इस तरह से इसको जोड़ना है इस तरह से आए यहां तर किसी तरह से चोड़ देना है इसको दोनों को बराबर लगकर सिलना है इसको दोनों को जुवे साम आए झाल कि कि अब बने इसको यहां से क्रोशिया से सिल्दिया है पुरिंग को उपर से कि हुआ है पुरोशके एंग से कि अपराई गया ग झ Dave शुर कि शेखिए प्दोंः पिमिले grace के तुग से झालोग झालोग से लुट dबा मेंündर का कि इसको अब ही? мат उलेखिए मैं कि शालो आटएएर जसको दोलेगे हाँ कि इस तरह से आवे हैं घुड़ी के बार इस तरह से आवे हैं अब देखे मैं इसका अगे सब बोडर बना देती हूं यहां से बोडर बनाना है तो इस तरह से बना देती हूं मैं इसका बोडर यहां से बनाती हो टू और यह थेरी की चेन डबल क्रोशिया और यह की है टू तो टल हो गए यह थेरी डबल क्रोशिया चेन को मिला आपए और इस तरह से इसको सिंगल क्रोशिया लेते हूं ना है टू की चेन बनाना है और टू डबल क्रोशिया बन रेकिए टू बन टू की चेन बनाना है और टू डबल क्रोशिया और यह थेरी प्रेकिए टू देखें इस तरह से यह बन कर आएगा बोडर आप किनारी नारी से ऊचे रावे यह कर नेमा टूप की चेन पर टू बै डबल क्रोशिया फिरी 1,2 जमीज़ कीचेंग दोड़ कर House कि आतार तरह कारा से ूही है इस तरह से अरह हैं अटा 1 तो की चीज टो दो डब गरोशीर इस तरह से आया है यह आगे से पूड़ा रहा है देखिये मैं पूडर को कम्प्लीट कर दे दिया है यह मैंने कम्प्लीट कर दिया है पूडर इस तरह से आवे आहे पूरा पूरर बैले इस थागे को में अंदर को कर दे दिया हूँ मैंने इथाग अंदर को कर दिया है यह पूरर को दिखा दिखा दिया है इस तरह से आगा है देखिये इस तरह से आगेसे बोडर आ गया है देखे इस तरह से ये हुडी का बोर्डर बनकर आ गया है और यहां से यहां से भी मैंने बना दिया है अब देखिए मैं हुडी में डोरी डालूंगी यहां पर गले पर यहां पर डाली है डोरी झाली और नीचे पॉम पॉम लगांगो यह आपर यह जो मैंने बॉर्डर बनाया है इसमें पॉम पॉम लगाने है दोनों साइड इधर ली और पाट इसमें से बाले vet बनानी है या दोरी बनाती हूं देखिए हम मैं दोरी बनाती हूं हुडी में डालने के लिए इस तरह से दोरी बनानी है पूरी डोरी सी तरह से बनानी है देखिए, अमरे ये डोरी बना ली है इस तरह से आ गई है डोरी बनकर अब देखिए, इस में डोरी में लगाने के लिए मैं पॉम पॉम बना लेती हूँ पॉम पॉम बनाने है अब इस तरह से पॉम पॉम को बनाना है तरह से बनान दूर्श सक्षी एप कर सब्सक्राव इस बनानाब भी पॉम को खवाँ एपाँ जब देखिए, पॉम पॉम पॉम्सक्टी लागाँ इस तरह से अच्छे से इसको बांदेना है अच्छे से बांद दिया है और इसको मैं कट कर देती हूँ चोटे बड़े हैं इसको मैं कट कर देती हूँ कर देती है और देती है और देती है तरह से अच्छे प्लड़े है हैं देखे हमने इतनाव गुर्फटेशी इतनु पोम पॉम पॉम बना ली ए ऊचा उन और यह में ने दोरी भी बना ली हो आप देखिति इसमां बुड़ी में दॉड़ी में डाल देती इतना दोरी को और पॉम पॉम को में बांद दी तो डालना है इस तरह से में डोरी को डालूंगे हुआँ दूसरी बना प्रीग तरह से टूसरी बना हुआँ कि बना जे तरह टूसरी बना लुट रे लुट लुट से भी लुट लाई लुटाँ लुट लुट से लुट लुट। कि देखिए मैंने डोरी को डाल दिया है कि देखिए डोरी डालने के बाद हम इसमें पॉंपॉं बांग देती है कि पॉंपॉंपॉं बांग देना है हुआ हुआ है ठेहिमने ह्ची से बांटिया जड़ पांटू पुम पुम जूद दो अदुसरा पुम पुमी में सी 10 रांटू कि अच्छे से पांदिया है क25 मनें मैंने दोन ऊंपण बांदिया है डौरी मतरी इस तरह से ओ तरह जया है कि देखें एसमे डोरे भी डाल झाल धी पॉंपण भी डबात ये हैं देखेह नीचे से मैं इसमें पॉम-पॉम बान देती हूँ नीचे से या से देखिया मैं ये पॉम-पॉम बनाती हूँ इस तरह से बनाना है पॉम-पॉम-पॉम करने के बाद लगाना है बराबर करने के बाद लगाना है करने के बराबर किया और इसको मैंने इस तरह से खीज दिया तो ये पॉम-पॉम बन गया देखिए पॉम-पॉम बनात को कट कर देखिए इस तरह से मैंने पॉम-पॉम लगा दिया है वह सारे पॉम-पॉम इस तरह से लगा दिया देखिए पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम-पॉम कि लागनाजर कि इस्टरे समनी लावादिये कि बहुत एची होते हैं लगाना असने की ही तना लग जाते है लोग दब लगाते इस तरह से इसी तरह से लगाना कर दा पाउन यह मैंने अब सारे पॉम पॉम लगा दिये हैं इस तरह से आये हैं यह लगने के बाद अब यह जो छोटे बड़े हैं उनको हम कट कर देते हैं इस तरह से जादे नहीं है छोटे बड़े इस तरह से मैंने इनको कट कर दिया है देकिए इस तरह से मैंने इनको कट कर दिया है जो छोटे बड़े हैं दिखिए मैंने इसकी फिनीशिंग भी कर दी है अब पुम पुम सारे में लगा दिये हैं और यह पॉंचो इस तरह से बनकर आ गया है अब मैं आपको यहां से यहां तक इसकी लेंद बता देती हूं इसकी लेंद मैंने कितनी रखी है इसकी लेंद रखी है मैंने 37 cm 37 cm मैंने इसकी लेंद रखी है पॉंचो की ग्यारा से बारा साल की बेवी गल्स के लिए देखिए यह पॉंचो मैंने आप कम्पलीट कर दिया है यह बहुत ही सुन्दर लग रहा है अगर आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें थैंक यू